नसुरुला गंच नगर के इंदोर रोड स्थीर ग्राम पांडा गाउ के बस्टैंड के पास गरीब खरीचन आदिवासी समाज की एक कॉलिनी बसी है जिसमें लगब 20-25 मकान जुगी जोपरी बनी है जिसमें लोग निवास करते है जो लबब 15 दिनों से अंधेरे में अपना जीवन व्यक्तित कर रहे ग्रामीनों ने डीपी जलने की बात बताई ग्रामीनों ने बताया कि लाइट नहीं रहने का कारण डीपी जलना है लाइन मैन द्वारा डीपी उतार कर ले गए है तभी गाओ के छोटे लाल केवट व्यक्ति द्वारा गरामिनों ने 200 रुपए कहा लाइन मैन को देना है लेकिन कोई रसीद नहीं दी थी तभी गरामिनों ने बताया कि जो गराम के लिए डीपी लगाई गई थी जिससे लाइन मैन एवं किसान की मिली भगत से डीपी से कनेक्शन लेकर खेतों में पानी दिया जाता है जिससे डीपी जली है डीपी जलने का खामयाजा गरामिनों को भुकतना पड़ रहा है उस पर गरीबों से अवैद वसुली की गई। तभी मीडिया द्वारा हस्तिक शेप करने पर लाइन मैन राजु दूरवे द्वारा छोटे लाल केवट को बुलाया गया। चोटे लाल द्वारा गरामीनों को उनके पैसे लोटाए गए। वही गरामीनों ने बताया कि लाइन मैन द्वारा एक एक हजार रुपए मांगे जा रहे थे। इस पर लाइन मैन से चर्चा करने पर बताया कि एक एक हजार रुपए अस्ताई कनेक्शन हे तो मांगे गए दो दो सो रुपे की वसूली जो गरीबों से की गई थी मुख्यमंत्री के ग्रीह शेत्र में कुले आम ब्रश्टाचार हो रहा है गरीबों तक को नहीं छोड़ा जा रहा है यह सब लाइन मैन और ग्रामीन चोटेलाल केवट की मिली बगत को उजागर करता है ऐसे आप से हैं अच ड़ा है दो-जो रुपे क्या के कि लिए और नहीं है अच्छा किते घर से लिए कम से कम अच्छा इन आछ डोज बहुस्ता अच्छा दो-जो असके बास से आई नहीं अच्छा वह दो दो सु रुपे की रसीत दी क्या नहीं है अच्छा तुमारा राइनमेंस आपका नंबर है क्या किसी के पास होगा अच्छा इनार राइनमेंस आपका जया है